Hello guys, welcome back to our channel CSE concepts with Parinita. तो गाइस आज का जो वीडियो है मैं वो बस आप GTU स्टूडेंट्स को रिमाइंड करवाने के लिए कर रही हूँ दैट आप लोगों को पता होगा अभी आप लोग आपके इंटरनल मार्क्स चेक कर सकते हो। तो इस बार जैसे आप लोगों को पता है सारे आपकी जो आपके जो नॉर्मल सेमेस्टर की पढ़ाई है वो ऑनलाइन हुई है, राइट? ऑनलाइन क्लासेस हुए हैं आपके, और इसीलिए मोस्ट प्रॉब्ली आपकी जो इंटरनल एग्ज़ाम थी इस बार वो भी ऑनलाइन ही हुई थी। तो वो इंटरनल जो भी आपका असेसमेंट था उसके मार्क्स डाल दिए गए हैं आपके कॉलेज की तरफ से, और कुछ ब्रांचेस का कल से और कुछ का आज से स्टार्ट हुआ है। आज अभी आप अपने इंटरनल मार्क्स देख सकते हैं। और ये मेनली ये वीडियो बनाने का एम ये है कि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तीन या चार दिन का मैक्सिमम टाइम है आपको दिया गया है, तो ये तीन चार दिन के अंदर ही आपको आपके इंटरनल मार्क्स देख लेने होंगे। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देखिए आपको इस तरह से देखना है। ये वीडियो को, ये न्यूज़ को, ये जो इन्फॉर्मेशन है ये अपने दूसरे जो GTU फ्रेंड्स हैं उन तक भी सेंड कीजिए ताकि उनको भी रिमाइंडर मिल जाए और वो लोग भी अगर उन्होंने अभी तक चेक नहीं किया है तो सब लोग चेक कर लें। तो देखिएगा इस कैसे आपको करना है। यहाँ पे जैसे मैंने लिखा है सिंपली आपको गूगल में जाके लिखना है GTU इंटरनल मार्क्स, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है मैंने लिखा है सर्च बार में GTU इंटरनल मार्क्स। उसके बाद ये पहला ही आपको दिख जाएगा, पहला ही जो लिंक होगा उसको आपको क्लिक करना है। इसमें सिंपल GTU uni Gujarat technological university का आपको आपके कॉलेज का यहाँ पे दिख जाएगा। दो चीज़ें आपको डालनी है। पहला इज आपका एनरोलमेंट नंबर, ठीक है, ये जो चेक बॉक्स है यहाँ पे आपका एनरोलमेंट नंबर आपको डाल देना है। और उसके बाद ये जो सेकंड है captcha code, captcha code is nothing but यहाँ पे जो लिखा है ना, जैसे यहाँ पे लिखा है एच टू वाई एक्स, वो आपको यहाँ पे कैप्चा कोड के अंदर डाल देना है। बट कैप्चा कोड में बस मेक श्योर कि जो जैसे लिखा है, कैपिटल है तो कैपिटल, स्मॉल है तो स्मॉल, नंबर है तो नंबर, उस हिसाब से ध्यान से आपको कैप्चा कोड और एनरोलमेंट नंबर डाल देना है। और डालने के बाद यहाँ पे राइट साइड में जो सर्च लिखा है आपको आपका एनरोलमेंट नंबर डाल के सर्च कर देना है। तो इस तरह से देखिए मैं आपको एग्जाम्पल दिखाती हूँ। तो इस तरह से आपको दिख जाएगा आपका इंटरनल मार्क्स, ठीक है। तो इस तरह से आपको आपके सब्जेक्ट नेम, आपका जो भी आप सब्जेक्ट, आप जो भी सेमेस्टर में होंगे, ये देखिए मिड इंटरनल रिजल्ट, ऊपर आपको उसका enrolment number, year, institute code, semester सब आपको दिख जाएगा और आपके subject wise, subject code wise सारे मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो guys it is very important कि ये दो तीन दिन के अंदर ही आप चेक कर ले, because generally ऐसा होगा नहीं, मार्क्स यहाँ पे सही से ध्यान से ही डाले गए हैं। अगर एक दो मार्क्स का अगर आगे पीछे है, जैसे आपको लगता है आपने सब सही लिखा था, आपको बीस में से बीस आने चाहिए, बट हो सकता है कोई रीज़न की वजह से ट्वेंटी की जगह पे अगर नाइनटीन एटीन आता है तो दैट इज़ ओके. बट अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने बहुत अच्छे से लिखा है, ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी आपको आने चाहिए, बट आपको उसकी जगह पे सिर्फ आठ या दस ही आए हैं, तो अगर इतना बड़ा कोई मिस्टेक है, आपको लगता है कि आपको जिस हिसाब से मार्क्स मिलने चाहिए उस हिसाब से अगर मार्क्स नहीं मिले तो आप आपके कॉलेज के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके जो भी कॉलेज के प्रिंसिपल है, एचओडी है, जो भी है, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अगर सच में उनकी तरफ से कोई मिस्टेक हुआ होगा तो वो सही कर दिया जाएगा। So guys, it is very important कि दो तीन दिन के अंदर आप चेक कर लें कि आपके सारे मार्क्स जो दिए गए हैं वो सही है या नहीं। That's all for today. अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ LIKE कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ SHARE कर दीजिए। Thank you so much.